अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट मोमिना बतूल और मैं आज आपके सामने हाजिर हूं अपने शो के एक नए एपिसोड के साथ जिसका नाम है गोल्डन मोमेंट्स विद वीनस। व्यूअर्स, आज की जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो कौन है, वो क्या करते हैं, वो कैसे दिखते हैं, ये सब हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आप जाकर देखिए उनकी प्रोफाइल। जी, तो आपने देखा हमारे साथ मौजूद हैं एनपीपी यूथ विंग के जनरल सेक्रेटरी रह चुके हैं, इसके अलावा पीटीआई के फाउंडर मेंबर हैं और हमारे साथ मौजूद हैं अरशद मुगल। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं इनकी लाइफ के बारे में। अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम जी, कैसे हैं आप?
क्या हाल है, कैसे हैं?
अल्लाह का शुक्र, फर्स्ट क्लास।
सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आपको कितना अरसा हो गया है इस पॉलिटिक्स में और किस तरह से आप पॉलिटिक्स में आए, इंस्पिरेशन कौन था आपका?
देखिए जी, पॉलिटिक्स तो आ, हर बंदा तो नहीं करता, ये गॉड गिफ्टेड होती है।
यस,
ये इसमें किसी ने अगर कोई चाहता भी है कि मैं पॉलिटिशियन बनूं तो शायद मुश्किल होता है उसके लिए ना।
सही,
जैसे क्रिकेटर बनना मुश्किल है, इसी तरह पॉलिटिशियन बनना भी मुश्किल है।
हम्म,
वो चोर तो बन सकता है, पॉलिटिशियन नहीं बन सकता ना।
सही, अच्छा, सही,
यस, चोर बनना आसान है, पॉलिटिशियन बनना मुश्किल है।
सही,
तो ये गॉड गिफ्टेड है। भुट्टो साहब के टाइम में हम भुट्टो साहब को सुना करते थे और उनसे इंस्पायर होकर जो ना हमने फिर ये पॉलिटिक्स की तरफ थोड़ा सा तवज्जो दी, ध्यान आया।
अच्छा, आपका ध्यान आया।
फिर सोचा कि ऑनेस्ट आदमी थे और बस अच्छा लगा उनको देखकर।
हम्म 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 तो
और मैंने उनके साथ तीन मुलाकातें भी की हैं भुट्टो साहब के साथ ज़ाती तौर पे।
अच्छा, अच्छा,
जी, और उनके जब सैयद सगीर हुसैन जाफरी साहब और जमीलुद्दीन आली साहब उनके कैंडिडेट हुआ करते थे, तो मैं उनके साथ ऑलरेडी थोड़ा सा वक्त गुजारा है और बड़ा अच्छा है, उनकी ट्रेनिंग थी हमारे पास और उन्होंने हमें बड़ा अच्छा गाइड किया कि ज़िंदा दिल इंसान थे, जज्बा बहुत था और वो कुछ करना चाहते थे।
हाँ, अच्छा, हम्म हम्म एक जिंदा दिल इंसान थे वो और उनके अंदर जज्बा बहुत था। हम्म हम्म
जैसे कि आज खान साहब कुछ करना चाहते हैं, वो भी कुछ करना चाहते थे।
हम्म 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 सही,
उनके साथ भी बस वही हुआ जो कि नहीं होना चाहिए था।
हम्म बिल्कुल सही।
तो ये जो है बचपन से शौक था या फिर आपको जवानी में आके कॉलेज लाइफ में आपने इंस्पायर होके उनसे तो फिर आपने ज्वाइन किया?
बस हमारी तो टीनेज थी जब हम भुट्टो साहब के साथ जब थे, तो उसमें तो फिर आप मतलब क्या बचपन कह लें, उसको जवानी कह लें, वो तो उसमें तो बस।
अच्छा। बिल्कुल। मतलब उसी वक्त आपने सोच लिया था, लॉक कर लिया था कि मैं भी एक ऐसा ही अच्छा लीडर बनना चाहता हूँ।
हाँ जी, कोशिश तो है और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने जो वक्त गुजारा है बड़ा बाइज़्ज़त गुजारा है और हमने कोशिश ये की है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की जो हमारी जनरेशन है उसके लिए हम कोई अपना किरदार अदा कर सकें, उनको कोई ऐसी लाइन दे सकें जिस पर कि उनको चल कर आइंदा आसानियाँ हों।
हाँ। सही है। हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
क्योंकि देखिए बात ये वक्त तो गुजर जाना है, अब उस गुजरे वक्त को वापस नहीं ला सकते।
सही। बिल्कुल ऐसे ही है।
पाकिस्तान के सत्तर बहत्तर साल गुजर गए, लेकिन इसमें अक्सरियत जो टाइम था वो उन लोगों के साथ गुजरा जो कि पाकिस्तान के काम के लिए नहीं थे, फेवर के लिए नहीं थे, बल्कि वो अपनी ज़ात के लिए पॉलिटिक्स करते थे।
हाँ। हम्म। सही। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये एक्चुअल बस सोच थी हमारी और उसी सोच कर देख कर हमने जो है ना ये पॉलिटिक्स ज्वाइन की।
हम्म। बिल्कुल जी, बहुत अच्छी बात है, आपने पॉलिटिक्स जो है ज्वाइन की। आपने बताया भुट्टो साहब के साथ आपने तीन मुलाकातें की, तो उनमें से कोई एक ऐसा वाकया याद है कि जब आप उनसे मिलने गए थे तो क्या आपकी जो है सोच क्या थी उस वक्त?
तीन मुलाकात। एक बहुत अच्छे एक वाक़या यूँ याद है कि एयरपोर्ट पर शाह खालिद आए हुए थे, तो मैं कुछ पेंसिल वर्क भी करता था, आ, मतलब पिक्स वगैरह, आर्ट आर्ट ठीक है, तो फाइन आर्ट्स में ना, तो उसमें फिर यह है कि मैंने शाह खालिद की पिक बनाई थी, एक पेंटिंग की थी ना, तो उसको मैं रोल किया हुआ था।
अच्छा। ओके ओके फाइन आर्ट्स में थे। ओके ओके। पेंटिंग ओके।
मैं छोटा था, मुझे अंदाज़ा नहीं था, लेकिन मैं अपने एक दोस्त समझ लीजिए उनके साथ, वो ज़रा सीनियर थे मुझसे, हम एयरपोर्ट गए तो उनको वो वेरी फर्स्ट टाइम मेरी भुट्टो साहब से मेरी उस वक्त मुलाकात हुई थी।
अच्छा। हाँ हाँ। आप हम्म।
तो जब मैंने उनको वो गिफ्ट किया था शाह खालिद साहब को, और उस वक्त तो आम पब्लिक जो है ना वो उनका इस्तकबाल कर रही थी, रोडों पर खड़ी हुई थी, भुट्टो साहब साथ थे।
हम्म। हाँ। सही सही। हाँ।
तो वो वक्त था पहली मरतबा उनसे मुलाकात करने का। उसके बाद फिर एक मरतबा उनसे घर से घर पे उनके सत्तर क्लिफ्टन पर मुलाकात हुई।
हम्म।
उसके अलावा एक मरतबा महमूदाबाद में जलसा था एक, उस स्टेज पर उनसे मुलाकात हुई।
हम्म। हम्म।
तो अच्छा था, उनके एक जज्बात थे। बहरहाल मेरा जो फेवरेट है वो भुट्टो साहब और उसके बाद इमरान खान साहब।
वही मैं पूछने वाली थी कि वहाँ से एकदम से आपने जो है ऑब्वियसली आपने स्विच किया, आपको क्या लगा भुट्टो साहब की कोई झलक नज़र आती है आपको खान साहब के अंदर?
देखिए भुट्टो साहब की झलक नज़र नहीं आती मुझे, तो कंप्लीट भुट्टो बल्कि भुट्टो प्लस नज़र आती है ना ये।
अच्छा।
जी, ये जो है ना खान साहब की कि एक अल्लाह ताला की तरफ से इनकी इनायतें हैं।
अच्छा। सही।
और आपने देखा होगा कि कभी भी वो डिसार्ड या वो ये नहीं समझते, परेशान नहीं होते किसी बात से।
बिल्कुल, परेशान नहीं है। हम्म।
इसलिए कि वो आपने देखा होगा कि जब भी उनकी speech होती है उसमें 10-15 परसेंट जो है ना वो जो इब्तदाई speech है उस वो तबलीग होती है।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है।
तो उसमें वो इस बात का जिसका ईमान मजबूत होगा, वो कहते हैं ना कि जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप आज़ाद हो गए, और जब आज़ाद हो गए तो खौफ निकल गया, खौफ निकल गया तो मौत।
सही। सही।
असल में इंसान डरता है मौत से।
सही।
अब मौत ही का खौफ नहीं होगा तो उसको खौफ किस बात का?
हम्म। सही।
तो आज खान साहब जो है ना वो बड़े थ्रेट हैं, वो कहते हैं कि मैं आऊँगा, मुझे मरम मेरी ज़िंदगी है, जब अगर मुझे मौत आनी तो अल्लाह की तरफ से आनी है, इन लोगों की तरफ से तो नहीं आनी।
हम्म, इंशाअल्लाह। सही।
तो इसलिए वो बड़े कॉन्फिडेंट है और अल्हम्दुलिल्लाह अपना काम कर रहे हैं।
बिल्कुल सही। हम्म, तो आपको भुट्टो प्लस नज़र आता है खान साहब के अंदर?
Bhutto plus, yes, Bhutto plus, Bhutto तो सिर्फ भुट्टो ही थे ना, ये भुट्टो प्लस हैं और इंशाल्लाह और ये मल्टीप्लाई होते रहेंगे इंशाल्लाह।
अच्छा। इंशाअल्लाह।
और इसको आ, मैं तो कह रहा हूँ सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया, सिर्फ मुसलमान नहीं, पूरी दुनिया, इवन के दूसरे कंट्रीज जो हैं वो भी इनको फॉलो करेंगे इंशाल्लाह।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए कि आज अगर इनके साथ ये सब कुछ हुआ है तो वो जो दुनिया चलाने वाले हैं, जो ठेकेदार हैं, वो नहीं चाहते कि कोई भी ऑनेस्ट आदमी ऐसे लोगों को आगे लेकर आए जो कि दुनिया में तब्दीली के वजूहात मतलब वजूह बने।
हम्म हम्म। सही। सही।
तो इसलिए उनके रास्ते रोके जाते हैं, उनको फिर ज़ाहिर है कि ये इस पोजीशन पर लाया जाता है कि
दुनिया के ठेकेदार आपने बोला, ये दुनिया के ठेकेदार कौन है?
दुनिया के ठेकेदार वही है जी। देखें, ये तो ढकी छुपी बात तो अब रही नहीं, मीडिया का दौर है।
हम्म। सही।
आप चार बटन क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपको पूरी हिस्ट्री नज़र आ जाती है कि बैक में क्या होता रहा है और अब क्या हो रहा है और आइंदा में भी कि क्या हो सकता है।
बिल्कुल ऐसे। हाँ हाँ।
तो इसलिए जो है ना ये तो छुपाना, ये तो जैसे दुनिया के ठेकेदार अभी पहले रशिया और अमेरिका थे, तो अब अमेरिका है प्लस इसराइल प्लस एक दो और कंट्रीज़ हैं जो उनके अलाइज हैं, वो ऑलरेडी दुनिया को समझते हैं कि हम उनके ठेकेदार हैं।
बिल्कुल सही। हम्म। हम्म हम्म। सही।
और मेरा ख्याल ये है कि ठेकेदार तो अब बेसिकली अल्लाह है, अल्लाह ने चलानी है दुनिया, और अल्लाह के बगैर अगर ये लोग समझते, अच्छा वो भी अल्लाह को मानते हैं, ऐसा नहीं है कि वो अल्लाह को नहीं मानते।
बिल्कुल ऐसे है। हाँ। हाँ। हाँ।
उनमें और हम में फ़र्क सिर्फ इतना सा है कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं और हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम प्लस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब आखिरी नबी मानते हैं ना।
हाँ। सही। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है।
अब उनके दरमियान और हमारे दरमियान इख्तलाफ के सिर्फ दो वजह हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा।
हम्म।
अब हमारा तो ईमान ही कंप्लीट नहीं होता अगर हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम या तमाम अंबिया कराम को ना माने तो हमारा तो ईमान ही कंप्लीट नहीं है।
सही। हाँ। बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे।
लेकिन उनका ईमान वहाँ कंप्लीट हो जाता है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर वो नहीं मानते नबी तो उनका तो ईमान कंप्लीट हो रहा है, लेकिन हमारा ईमान तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बगैर भी कंप्लीट नहीं है ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो इसलिए हमारे तो नज़दीक तरीन लोग हैं, लेकिन उनके एक जो दुनियावी लॉबी होती है।
बिल्कुल सही। हाँ।
उनके अंदर भी बहुत सारी तब्दीलियाँ जो है ना वाक़ हुई हैं।
क्योंकि हम जो है सब नबियों को मानते हैं, बिल्कुल यही बात है कि वो सिर्फ हमारे आखिरी नबी को नहीं मानते।
जी नहीं मानते, बस ये कि थोड़ा सा फ़र्क है।
ये सारी लड़ाई है, ये सारा हाँ, हाँ, बिल्कुल।
और इसीलिए खान साहब ने ये जो आ, islam फोबिया के हवाले से जो ये सारी बातें की हैं, तो ये उसी की वजह थी।
सही।
अगर वो आज भी इंडिया में आप देखिए कि उन्होंने मोदी सरकार की जो उनकी जो खातून है, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो है ना एक नाज़ेब गुस्ताखी की है।
हाँ। बिल्कुल, उन्होंने गुस्ताखी की है, हाँ।
आज इमरान खान के टाइम में क्यों नहीं हुई?
सही।
इसलिए कि उनको पता था कि शदीद रद्द अमल मिलेगा इसका ना, वो मतलब बर्दाश्त नहीं करेंगे इसको।
बिल्कुल। हाँ।
और आज ये जो नए ठेकेदार बने हैं जो कि मतलब यहाँ एजेंटी कर रहे हैं, जिसे मैं कहता हूँ कि जो अपने करप्शन के पैसे और अपनी चोरी का माल बचाने के लिए आज पा, पाकिस्तान के लिए जो एक हेडिक बने हुए हैं, तो इन लोगों ने आज देखिए किसी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो साहब एक लफ्ज़ नहीं है, प्राइम मिनिस्टर साहब एक लफ्ज़ नहीं है, इसलिए कि उनको पता है कि अगर हमने उनको कहा कुछ तो इसका मतलब यह है कि हमारा Business, हमारे पैसे, हमारे उनकी तो फैक्ट्री है वहाँ पर, तो अब वो क्यों बात करेंगे, उनका पैसा बाहर है, वो क्यों बात करेंगे।
हम्म। हम्म। हाँ। सही। हम्म। सही। हम्म।
खान साहब का तो जीना मरना यहाँ है ना, कोई पैसा है, बीवी बच्चे बाहर हैं, वो अपने खुद कफील हैं, उनको उनकी कोई परेशानी नहीं है कि वो जो है ना वो कोई डिपेंड नहीं कर रहे खान साहब पे।
सही। हम्म। बिल्कुल। हाँ।
मुझे खान साहब को एक वाक़या याद आ गया ज़बरदस्त ना, वो आपको मैं बताऊं।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ, ज़रूर।
खान साहब एक दफ़ा हम लोग गाड़ी में सफ़र कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि यार मुझे अगर सियासत में कोई कुर्बानी देनी पड़ी तो वो सबसे बड़ी कुर्बानी मेरे घर की खराबी की होगी, यानी मेरी बीवी बच्चे मुझसे अलहदा हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो दोस्तों ने कहा तो फिर इसका क्या हाल है? तो उन्होंने कहा बस इसका कोई हल नहीं है, अगर वो होती भी हैं, अगर वो रहेंगी भी तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी कि वो मेरे साथ रहकर मतलब पाकिस्तान की और दुनिया की गरीब कौम के लिए कुछ काम करें,
हाँ, हाँ। सही। ऑब्वियसली एक साथ देना ही पार्टनर का एक बहुत बड़ी बात होती है।
बहुत बड़े। लेकिन अदरवाइज अगर वो ना भी हुई तो भी मैंने पाकिस्तान के लिए काम करना, इसलिए कि उनका एक, उन्होंने एक बात बताई कि जब मैं निकला था शौकत खानम बनाने के लिए, मुझे नहीं पता था, कहने मुझे नहीं पता था, मैं तो क्रिकेटर था, पता नहीं दिमाग ही कुछ और था मेरा, कोई मुझे हार लगाता तो मुझे गुस्सा आता था।
सही। सही, सही। हाँ।
तो बोले जब मैं निकला शौकत खानम की फंडिंग के लिए तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये कौम तो कुर्बानी देने वाली है और इस कौम के साथ ये लोग कर क्या रहे हैं।
हम्म। सही।
तो उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि मुझे कुछ ना कुछ इनके लिए मज़ीद करना है।
हम्म। हम्म।
और फिर 92 ज़ाहिर है कि वर्ल्ड कप के बाद उन्होंने शौकत खानम के लिए, और उसके बाद फिर वो उनकी ख्वाहिश ये है कि हम अपनी कौम को इतना अवेयर करें कि उनको अच्छाई और बुराई का पता लग जाए।
हम्म। हम्म। और बहुत हद तक कौम जो है वो अवेयर हो चुकी है, बहुत अवेयरनेस आ गई है।
हो चुकी है। जी जी
आप देखें ये जो पीछे जलसे हुए हैं, इतनी कौम थी, इतनी अवाम थी, वो चाहे कराची का था, वो चाहे लाहौर का था, या फिर वो चाहे इस्लामाबाद का था, तो ये तो मतलब उनको तो जवाब मिल ही गया होगा।
आप तो जलसे की बात कर रही हैं।
हाँ।
खान साहब ने पिछले दिनों किराया मतलब एक कॉल की थी कि तमाम लोग बाहर निकले।
हाँ।
मैं कराची में रहता हूँ, आप यकीन करें कि इतने लोग, खान साहब नहीं थे, खान साहब वहीं थे, और कराची में इतने लोग बाहर निकले कि जितने उनके जलसे से भी ज़्यादा थे।
हाँ। हाँ, बिल्कुल। सही।
मतलब है हमारे पास जगह नहीं थी, रोड ब्लॉक, सारी चीज़ें ब्लॉक, हम समझ नहीं पा रहे थे कि हमारा अरेंजमेंट ही नहीं था कुछ।
हम्म।
और लोग खुद से, मतलब उनको ना कोई लेकर आया, ना उनको बिरयानी की प्लेटें दी, उन्होंने खुद अपना खाना, अपना पानी, अपना पेट्रोल, अपनी गाड़ी, अपने बच्चे, अपनी बीवी, सब रोडों पर बैठे हुए, फुटपाथों पर बैठे हुए, गाड़ियों में बैठे हुए, छतों पर, बाइकों पर बैठे हुए।
बिल्कुल। और सिर्फ यही है कि खान साहब ने बोला कि आ, हाँ, उनकी कॉल पे निकले,
खान साहब ने कॉल की है तो हमने बाहर निकलना है बस। तो जब ये जुनून होगा तो फिर मैं नहीं समझता कि इसको कोई रोक सकता है। मैं, मेरी समझ में इस बात को मैं मानने को तैयार नहीं।
यानी कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि खान साहब आएंगे दोबारा
इंशाल्लाह जी, टू हंड्रेड प्लस के साथ आएंगे इंशाल्लाह।
हम्म चलें।
मतलब ये तो आ, उन, उनका ख्याल ये है कि 172 वगैरह, ये 172 की कहानी नहीं रही।
हम्म हम्म
अब ये हो सकता है 200 सवा दो सौ से अबव कर जाएं वो, इसलिए कि वो अब कौम जाग।
हम्म
एक्चुअल देखिए, सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब आप कौम आपके साथ खड़ी हो जाए तो उसके बाद फिर कोई भी ना इंटरनल ना एक्सटर्नल वो कुछ नहीं कर सकता।
सही। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
इसलिए कि अब मेरा घर है, मेरे घर, मेरी मर्जी है कि मैं इसको जैसे चलाऊं।
सही।
अब अगर हमारे घर के अंदर यूनिटी होगी तो फिर तो किसी की मजाल नहीं कि वो आप लड़ाई नहीं होगी तो फिर किसी की मजाल भी नहीं कि हमारे घर में इंटरफेरेंस करे।
फिर आपस में लड़ाई नहीं होगी ना, अगर यूनिटी होगी तो लड़ाई कहाँ होगी। हाँ बिल्कुल सही।
अगर मेरे घर में चार लोग बैठे हैं, उनमें से तीन ग्रुप बने हुए हैं, तो फिर तो जाहिर है कि जो मेरे दुश्मन है या मेरे इख्तलाफ रखने वाले हैं वो उन लोगों से फ़ायदा उठाएंगे।
हाँ। हाँ। सही।
और उसके बाद फिर ये जितने भी लोग हैं, हमारी तो ख्वाहिश ये है कि अल्लाह ताला इनको भी हिदायत दे दे जो आ, मतलब है ये इस डगर पे चले हैं, इनको भी अल्लाह को जवाब देना है।
सही। हाँ।
ये ना
लेकिन आपको नहीं लगता ये अब इस डगर से वापसी उन लोगों की बहुत मुश्किल हो गई?
देखें जी, मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है। देखिए
क्योंकि ये चीज़ कोई आज की तो नहीं है ना, आपको भी पता है अरशद साहब, ये तो बहुत पुरानी जो है जड़ें हैं, आप इसको कैसे काट सकते हैं?
देखिए जी, जड़ें तो इंसान मरा जड़ ख़त्म, क्या कर लिया अब।
हम्म हम्म हम्म।
मतलब ये इनका जो ख़ानदान था, मैं एक इनके शरीफ फैमिली के हवाले से बात करता हूँ।
मैं यहीं से अपनी बात को कंटिन्यू करूंगी, मुझे ब्रेक पे जाना है। व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद।
Welcome back viewers, हम बैठे हैं इस वक्त अरशद मुगल साहब के साथ और बड़ी अच्छी और बड़ी मज़े मज़े की इनके साथ चिट चैट चल रही थी। सर मुझे ये बताएं, अभी आप बात कर रहे थे शरीफ फैमिली से रेलेवेंट किसी वाक़ये की, तो अभी ब्रेक से पहले हम इस बारे में बात कर रहे थे।
मैं शरीफ फैमिली के हवाले से बात कर रहा था कि देखिए बात यह है कि उनके वालिद साहब थे, उन्होंने ज़ीरो से उठकर एक लेवल मेंटेन किया और वो इस दुनिया से चले गए।
हम्म। हम्म। सही।
इनकी वालिदा थी, चली गई।
हम्म।
एक वक्त इन्होंने भी चले जाना है।
सही।
तो हम तो इनको ये कह रहे हैं, हम इनको नहीं बल्कि जो भी इस टाइप का काम करने वाले हैं कि एक रोज़ सबने चले जाना है, तो अपने लिए अपना कब्र का अजाब यहाँ से साथ क्यों लेकर जा रहे हो?
हम्म। हम्म।
कम अज़ कम ऐसा कर लें कि वो कहते हैं ना कि अगर आपने एक शख्स की ज़िंदगी ली तो पूरी इंसानियत को मार दिया, और अगर एक शख्स को बचा लिया तो आपने पूरी इंसानियत को बचा लिया।
बिल्कुल। हम्म।
तो अल्लाह के नज़दीक इसके अजर हैं।
हम्म।
तो उन लोगों ने अपने पलड़े में एक ऐसे मामलात को डाल लिया है कि मेरा ख्याल है कि अल्लाह ताला से हम दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनको माफ़ फरमा दे, और बाकी करतूत तो उनके ऐसे ही हैं और उनसे कुछ कहना जो है ना, मतलब ऐसा है कि अब तो ये तो आम हो गई, इज़्ज़त आम है, बच्चा बच्चा जानता है।
हम्म।
किसी बच्चे से अभी एक प्रोग्राम चल रहा था, उनसे दो तस्वीरें लेकर एक बच्चा खड़ा हुआ था, बोला जी इमरान खान या ये, बोला इमरान खान जिंदाबाद, बोले ये, बोला लानत इस पर।
हाँ।
तो ये कंडीशन आज मतलब लोग अवेयर हैं उनको।
हाँ।
अब आ, किसी को अब अगर मैं speech ना भी करूं तो भी बच्चा दो बटन दबाता है, पूरी चीज़ें निकाल लेता है।
हाँ। और पूरी हाँ बिल्कुल।
तो इसलिए अब अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब के साथ पूरे पाकिस्तान नहीं पूरी मुस्लिम उम्मा खड़ी है।
बिल्कुल।
और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से गुड न्यूज़ ये है कि हमारे जो फॉरेन जो हमारे जो लोग हैं जो बाहर मुकीम हैं, वहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो हंड्रेड परसेंट खान साहब के साथ खड़े हुए हैं।
हाँ। हम्म। हाँ, ओवरसीज पाकिस्तानी, हाँ हाँ, लेकिन अभी जो इन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानी को पाकिस्तानियों के लिए वो किया था, वोटिंग का जो सिलसिला किया था, अब वो तो बंद हो गया।
जी नहीं जी, बंद नहीं हुआ। उसके लिए एक अच्छी खबर यह है कि डॉक्टर साहब ने जो प्रेसिडेंट साहब हैं उन्होंने वो समरी वापस भेजी है।
हाँ। हाँ। अच्छा, तो मतलब वो चीज रहेगी, हाँ।
जी वापस भेजी है, वो अभी तक रहेगी। लेकिन अगर नेक्स्ट टाइम जो है वो फिर कौमी असम्बली से और सेनेट से अप्रूव होकर चली जाती है तो फिर शायद हो सकता है कि उनके पास कानूनी हैसियत ना हो उसको रोकने की।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन इस दौरान में हमारे पास बहुत सारे एडवांटेजेस हैं कि हम उनको रोक सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ। बट आपको क्या लगता है आते ही सबसे पहले इन्होंने ये इन चीज़ों पे पाबंदियां क्यों लगाई हैं? बायोमेट्रिक भी जो है उसको क्यों बंद किया गया है? कि हालांकि वो एक बहुत सहूलतगार चीज़ थी और उससे बहुत सारी चीज़ें जो है सॉर्ट आउट हो सकती थी।
देखिए जी, जब
Why they are stopped this these all things?
जब आप किसी से कमिटमेंट करके आएंगे तो वो तमाम चीज़ें अपने फेवर की चाहेगा।
हाँ। हम्म।
तो जब ये आए थे तो इन्होंने उन कमिटमेंट उनसे करके आए होंगे ना ये कि पाकिस्तान के फेवर की जितनी चीज़ें हैं वो आपने ख़त्म करनी है ताकि पाकिस्तान की आवाम खड़ी ना हो जाए, पाकिस्तान जो खुशहाल ना हो जाए।
हाँ। सही। सही।
और उनको ख़तरा ये है कि अगर पाकिस्तान खुशहाल होता है तो उसके बाद फिर पाकिस्तान के लोगों में वो टैलेंट है कि वो पूरी दुनिया को चला सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल ऐसे है।
और मैं उसकी मिसाल यूँ दूंगा कि हम जब डॉक्टर कदीर एक छोटे घराने से ताल्लुक़ थे और उसके बाद फिर Government स्कूल से पढ़े हुए थे और उसके बाद फिर उन्होंने आ, मतलब अपनी ज़िंदगी को वक्फ किया पाकिस्तान के लिए और दुनिया की वो टेक्नोलॉजी बनाई जो कि अब तक अब तक दुनिया में नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम और हमारे लिए बाइस फ़ख्र हैं वो, और आज भी मतलब उनको बहुत अच्छे और प्यारे लफ्ज़ों में याद किया जाता है क्योंकि एटमी ताकत का जो मूजिद है वही बंदा है।
फ़ख्र वही बंदा है। नहीं, मैं ये सिर्फ वो बंदा मौजूद तो है लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया से हटकर है।
हाँ।
मतलब उनकी जो जिद्दत है वो आज तक जितने भी एटमी प्लांट हैं या उनके जो मामला हैं तो वो उससे हटकर है बिल्कुल।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उनके पास।
सही।
मतलब टैलेंट की बात कर रहा हूँ कि उनके अंदर इतना टैलेंट था कि वो जो पिछली जो उन्होंने बनाए हुए थे उससे हटकर एक नई चीज़ बनाई उन्होंने।
बिल्कुल, हाँ।
तो ये पाकिस्तान, अब इमरान खान दुनिया के बेहतरीन कप्तानों में मतलब शुमार, मतलब नंबर वन कप्तान पाकिस्तानी
सही, बिल्कुल। हाँ, जब ये क्रिकेट में थे तो ये सबसे बेस्ट जो है कैप्टन थे।
क्रिकेट। आज भी अगर मतलब जो उनकी रैंकिंग है आईसी आईसी की, वो उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान दुनिया में अगर कोई बेहतरीन कप्तान रहा है तो इमरान खान रहा है।
हम्म। हम्म।
और उसकी वजह यह है कि खान साहब एक दफ़ा एक क्रिकेटर का चल रहा था इंटरव्यू, तो उन्होंने कहा यार आप लोग मतलब क्यों खान साहब से इतना डरते हो?
हाँ।
बोले नहीं, हम खान साहब से डरते नहीं हैं, हम खान साहब की इज्जत करते हैं।
हम्म।
और इज्जत क्यों करते हैं?
हाँ।
बोले इज्जत इसलिए करते हैं कि वो इतनी मेहनत करते हैं उतनी हम कर ही नहीं सकते। तो बोला जब उतनी मेहनत हम कर नहीं सकते तो ज़ाहिर है हमने उनसे डरना ही है, उनसे दबना है।
ओके। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये वजह थी उनसे डरने की।
बिल्कुल।
बोले डरते नहीं थे, उनका हम पे इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस था कि वो, क्योंकि हम उनके बराबर काम कर ही नहीं सकते थे, तो हम खौफ ज़्यादा थे कहीं ऐसा ना हो कि मुझे कह दें कि भाई मेरे बराबर दौड़ो, तो बोला हम दौड़ नहीं सकते थे।
हाँ। कर ही नहीं सकते थे। सही। ओके।
तो इसलिए जो है ना हम उनसे
यानी कि खान साहब जो है वो हर एक इंसान को जो है कम्पीट करते थे और एक बहुत स्ट्रांग कॉम्पिटिटर थे।
वो पहले खुद करते हैं।
हाँ।
मैं बताऊं आपको खान साहब की खास क्वालिटी, वो खुद करते हैं पहले वो काम जो, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आई, उन्होंने कहा कि भाई मेरा बेटा जो है, बेटी जो है, बच्चा जो है वो गुड़ बहुत खाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आप कल आ जाना।
हम्म।
तो वो एक हदीस है बड़ी, तो उन्होंने कहा कि कल क्यों, वो तो मतलब अगले रोज जब गए बोला आज क्यों बुलाया, वो तो कल भी आप कह सकते थे कि भाई गुड़ ना खाएं।
हम्म।
बोला कल कल तक तो मैं भी गुड़ खाता था ना, इसलिए तो मैं उनको कैसे मना करता, और अगर मना करता तो वो बात उन पर असर ही नहीं करती।
सही।
तो ये तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है।
हाँ।
तो वो तालीम जो है ना इमरान खान ने अपनाई हुई है, उनको स्टडी किया उन्होंने, उनका रुझान है।
सही। उनका रुझान बहुत ज्यादा है इस वक्त।
और इसीलिए आज अगर पूरी दुनिया गूंजती है इमरान खान के नाम से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस के हवाले से, तो इसीलिए कि उन्होंने उसको स्टडी किया है, उनको एक एक बात को उनको जब पता है कि मतलब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किरदार अदा किया दुनिया को, और वो किस तरह पूरी दुनिया के जो है ना वो बने।
सही। हम्म। सही। सही। तो आगे जो है अभी जो मौजूदा हुकूमत है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? अभी जो हालात चल रहे हैं, हर चीज़ जो है महंगी हो चुकी है, आसमानों से बातें कर रही हैं उनकी कीमतें, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए जी, ये तो ये जो हालात हैं ये तो ऑलरेडी बाकायदा प्री प्लान है। इनको तो बाकायदा तौर पर ये कहकर भेजा गया है कि आपने तमाम काम करने हैं। अब मैं बताऊं आपको कि ये लोग अब एक उनकी जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं खातून, वो कहती है कि ये खान साहब की वजह से जो है ना हमको ये महंगाई करनी पड़ी है।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ।
अब यहाँ मैं एक लम्हे के लिए रुक के कहता हूँ कि अगर उसकी वजह से करनी पड़ रही है तो इसका मतलब यह है कि खान साहब पर कितना प्रेशर होगा बाहर का कि वो कहते होंगे कि महंगाई करो, और खान साहब नहीं कर रहे थे।
हम्म। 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 उस वक्त तो थोड़े से भी पैसे बढ़ गए थे तो अवाम, हाँ,
तो इसके दो रुपए बढ़ते थे तो वो ये जो है ना ये मतलब शोर करते थे। तो एक हफ्ते में जो है ना उन्होंने नब्बे रुपए तकरीबन साठ रुपए बढ़ा दिए।
और आज तो बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि खान साहब पर कितना प्रेशर होगा।
सही।
अगर खान साहब ने रोका हुआ था और ये नहीं रोक पा रहे तो इसका मतलब ये इनसे बेहतर खान साहब थे तो जिन्होंने अपनी मुल्क और कौम की भलाई के लिए उस प्रेशर को लिया हुआ था, और वो किसी को बता भी नहीं रहे थे कि मुझ पर इतना प्रेशर है।
सही। हम्म।
और ये तो बताए बगैर लोगों को पता लग गया कि इनके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर आया तो उन्होंने जो है ना रातों रात गैस की कीमत पैंतालीस रुपये बढ़ा दी।
सही।
तो एक्चुअल बात यह है कि इनको ना मुल्क और कौम से कोई सरोकार नहीं है, इनको तो अपने बेनिफिट चाहिए, अपने वो जो करप्शन के लूट मार के पैसे हैं उनको बचाना है, लेकिन बचेंगे नहीं, बचेंगे नहीं।
हम्म। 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 सही। सही।
वो कहते हैं ना कि अगर कोई कबूतर आंखें बंद कर ले और वो वो समझता है कि बिल्ली नहीं देख रही, बिल्ली तो देख रही है, आंखें बंद करने से तो उसकी जान नहीं बचनी।
तो बिल्ली वो समझता है कि बिल्ली नहीं खाएगी। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे है।
अब ये लाख आंखें बंद करके बैठे रहे तो कौम ने तो इनको नहीं छोड़ना।
बिल्कुल ऐसे है। हाँ। सही।
और ये एक हिस्ट्री हिस्ट्री बन रही है पाकिस्तान में, एक हिस्ट्री बन रही है।
हम्म।
और
क्योंकि सबसे ज्यादा महंगा इस वक्त जो है वो पेट्रोल का रेट चल रहा है इस वक्त सबसे महंगा।
जी जी महंगा पेट्रोल क्या है, इसके अलावा भी आप कोई भी चीज़ ले लें, ये वो कहते हैं ना वो हमजा मुर्गी, हमजा मुर्गी क्या है? आज जब वो उनकी मुर्गी की सनत है इसलिए वो हमजा मुर्गी है, और हम हमजा मुर्गी जो है वो इसलिए है कि वो, वो जब मैं हैरान इस बात पे होता हूँ कि कैसे लोग हैं ये कि अपने चंद रुपयों के लिए उन गरीब लोगों का जो कि बामुश्किल अपना गुजारा करते हैं।
<laughs> हमजा मुर्गी। हम्म। अच्छा, पूरी कौम दाव पे लगी पड़ी है, आप सिर्फ गरीबों की बात कर रहे हैं, बाकी जो आ, मतलब ये जो होते हैं मिडिल क्लास लोग, ये कहाँ जाएं मुझे बताएं। एक सफेद पोश बंदा तो किसी का हाथ भी नहीं कर सकता।
मैं मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ, मैं गरीब से इसलिए शुरू हुआ था कि ज़्यादा अफेक्टेड वही है ना।
हाँ। बिल्कुल हाँ।
आप यकीन करें, अभी इस दौरान में जो लोग मुझे मिले हैं जो इंतहाई गुर्बत की लकीर से भी नीचे हैं, आप अलग पे बहुत बहुत बुरा हाल है उनका ना, उनको उन पर तरस आता है, मतलब जी चाहता है कि हम अपने आप को बेच कर उनके लिए कुछ करें ना।
हम्म। हम्म।
इसलिए कि अब अगर उसके बच्चे हैं दो और बीवी है, किराए का घर है और उसके बाद रोज़गार नहीं है, तो फिर वो क्या करेगा?
हाँ। हाँ। हाँ।
अब वो जाहिर है कि अब बाज़ लोग तो ऐसे हैं वो चोरी डकैती भी नहीं कर सकते, वो तो भूखे मर रहे हैं, वो इनको बदवाएं दे रहे हैं, उनके बच्चे इनको बदवाएं दे रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। सही।
वो कल को जब बड़े होंगे और जब उनको ये रिपीट किया जाएगा कि यार ये वाले दौर से हमने गुजरे हैं, तो बोला इस दौर में आपने कैसा वक्त गुजारा, तो फिर वो क्या बताएंगे इनके लिए।
हाँ। But all the time they said कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है ये खान साहब की वजह से हो रहा है।
देखिए बात यह है कि खान साहब तो इसको चेंज करना चाहते थे, लेकिन क्योंकि खान साहब एक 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 छोटी सी बात भी मुझे याद आ गई कि खान साहब को अगर किसी ने समझा है तो वो अमेरिका है।
हम्म। अच्छा।
यस, उसको पता है कि अगर खान खान या खान पाकिस्तान पर हुक्मरान रहे तो ये कौम भी तब्दील हो जाएगी, ये मुल्क भी तब्दील हो जाएगा और फिर हमारे जो टिश्यूज हैं वो ख़त्म हो जाएंगे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो इसलिए उन्होंने सबसे पहला हाथ ही उस पर डाला है ताकि इसको तो रोकें, उसके बाद देखी जाएगी फिर अगले स्टेप पे क्या करना है।
सही। हम्म। हम्म।
तो असल में खान का विजन, खान को जो समझा है सबसे बेहतरीन पूरी दुनिया में, वो अमेरिका ने समझा है।
हाँ। हाँ।
और अमेरिका से मैं भी क्या मतलब आम पब्लिक की बात नहीं कर रहा मैं, अमेरिकनों से हमारी कोई लड़ाई नहीं है अमेरिकनों, लेकिन अमेरिकनों की जो पॉलिसी है उनकी एक जगह मैं तारीफ भी करूंगा अमेरिका की।
हम्म हम्म। हम्म। बेसिकली आई जस्ट थॉट कि वो स्केर्ड हैं, वो डरे हुए हैं।
वो डरे हुए तो इसलिए है, मैं वही बात कर रहा हूँ कि अमेरिका की एक जगह मैं तारीफ भी करूंगा, सब लोग बुराइयां करते हैं, मैं एक अमेरिका की तारीफ यूं करूंगा कि उनके जो लीडर हैं वो अपने मुल्क और कौम से ऑनेस्ट हैं, वो अपने मुल्क और कौम की अच्छाई के लिए कुछ भी दुनिया में करने को तैयार हैं।
हाँ। हम्म। सही। सही।
अगर लेकिन ये आज अगर हमारे वाले उनके लिए पपेट नहीं बनते तो उनकी क्या मजाल थी कि वो जो है ना वो पाकिस्तान में जो है वो आ, अपना जो है ना मतलब धाक बिठाते।
हाँ। हाँ। तो आपको लग रहा है कि उन्होंने इनको पपेट बनाया है? किस तरह से पपेट, इन द सेंस किस कैसे पपेट बनाया?
पपेट है जी भाई, पपेट क्या है वो आपको पता है, डोरियां डोरियां चलते हैं टक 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 टक, इसलिए पैसा बाहर है।
हाँ। अच्छा।
उनको पता है कि अगर आ, आज एक पॉइंट से मिसाल के तौर पे बीस पॉइंट दिए और उनको पता है कि बीस बैंकों में इनका पैसा है, अब बड़े पॉइंट को टिक मार्क किया जी ये हम नहीं कर सकते, ओके बड़ा बैंक का अकाउंट बंद, सेकंड वो जी ये हम ये नहीं कर सकते, सेकंड अकाउंट बंद।
हाँ। अच्छा।
जब दुनिया के अकाउंट्स बंद हो जाएंगे इनके तो ये तो भिखारी तो वाकई हैं और फिर हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे।
ओके।
तो वो अपने आप को उन चीजों से बचाने के लिए
ओके। बेसिकली ये सिक्योर कर रहे हैं अपना वो पैसा जो बाहर बैंक्स में होता है।
बाहर रखा हुआ, बाहर रखा हुआ है बिल्कुल।
अच्छा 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 अच्छा।
अब उनको देखिए, मैं एक मोटी सी मिसाल कि अगर दस पॉइंट उन्होंने दिए कि आपने इन पे काम करना है, अब ये पेट्रोल पे पैसे बढ़ाने हैं, अब ये कहते हैं नहीं बढ़ा देते हम, जैसे खान साहब ने कहा था।
हम्म। सही। हम्म।
अब खान साहब ने इसलिए कहा था नहीं बढ़ा सकते और नहीं बढ़ाए।
हम्म। नहीं बढ़ा है।
अच्छा ये बढ़ा सकते हैं और बढ़ा इसलिए दिए कि वो जो ऊपर वाला पॉइंट है ना, जो सबसे बड़ा मैक्सिमम अमाउंट है इनका, वो उसको टिक मार्क करके यूं क्रॉस कर देंगे।
हाँ हाँ हाँ।
जब वो क्रॉस हो जाएगा ना तो फिर इनको अरबों डॉलर का नुकसान होगा।
ओके, यहीं से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मुझे ब्रेक पे जाना है।
जी
व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक व्यूअर्स, हम आ गए हैं ब्रेक से वापस और हमारे साथ बैठे हैं अरशद मुगल और इतनी अच्छी बातें सुनने को मिल रही हैं कि जो मेरी जो है पहले इंफॉर्मेशन नहीं थी मुझे इसके बारे में बिल्कुल भी। खैर, मुझे ये बताएं कि अब तो माशाल्लाह आपको भी पता है, हमें भी पता है, अब तो उनकी मौजूदा हुकूमत है नून लीग की, तो ये वज़ीर आज़म बन चुके हैं शहबाज शरीफ साहब, अब तो ये अपने भाई को बुला सकते हैं। आपको क्या लगता है ये अपने भाई को क्यों नहीं बुला रहे हैं?
देखिए जी, आपने एक अजीब सवाल किया है, मैं खुद इस पर थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ कि वो बुला सकते हैं लेकिन वो बुलाएंगे नहीं और वो आएंगे नहीं, इसलिए कि उनको पता है कि अगर कल को कुछ तब्दीली आती है तो अभी तो पचास रुपए के स्टाम्प पेपर पर जो है ना वो ज़मानत भाई की देकर चले गए।
हाँ, बुलाएंगे नहीं। हाँ, ऐसा क्यों? सही। अच्छा।
तो उसके बाद ये तो सारे के सारे जब अंदर होंगे तो ज़मानत कौन लेगा उनकी? वो तो ऑलरेडी पहले से मुजरिम है, वो ऑलरेडी उनको सजा याफ्ता है वो तो ना, तो वो तो जेल में होंगे ना, वो घर पे थोड़ी होंगे।
ओके। ओके। हाँ।
उनको जब अगर वो किसी घर में गेस्ट हाउस में रेस्ट हाउस में जो मतलब उसको करते हैं तो यहाँ पर पब्लिक पागल तो नहीं है, उनको एक लम्हे में पता लगेगा कि अगर वो आ रहा है तो उसको ये जेल में क्यों नहीं डाले।
हम्म। सही।
तो आज पब्लिक को अवेयर है, पब्लिक उनको पता है कि क्या करना है।
हम्म हम्म
मैंने तो ये कहा था कि अभी पिछले दिनों जब खान साहब ने एक बात की कि भाई मेरी जान को ख़तरा है, और एक जलसे में उन्होंने कहा कि भाई मैं कौम तुमसे पूछता हूँ कि क्या तुम मुझे इंसाफ दिलाओगे, तो मैंने मेरे जहन में एक बात आई थी कि मैंने कहा खान साहब ने ये बात तो कर दी है, लेकिन मुझे लगता है कि ये कौम किसी पर एतमाद ही नहीं करेगी, फिर फिर कहीं ऐसा ना हो कि ये कौम खुद ही फैसले करना शुरू कर दे अपने, और अगर कौम फैसले करना शुरू कर देगी तो उसके बाद उसका रिजल्ट जो है ना इतना भयानक होगा कि
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। क्योंकि वो एक मुल्क में खाना जंगी शुरू हो जाएगी आपस में।
जी। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना मतलब इशू है हमारे पास कि किसी भी ऑनेस्ट आदमी को जो पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता है उसको ब्रेक करते हैं।
हम्म। हाँ।
और ये जो दो लोग कभी नहीं आएंगे, एक अल्ताफ़ हुसैन और एक नवाज शरीफ, वो कभी भी नहीं आएंगे, इसलिए कि उनको
एक मिनट, ए, नाम नहीं लेना था उसका, अल्ताफ हुसैन का।
चलें ठीक है, नहीं वापस इसको
आ, बस आप बोल दें दो लोग कभी नहीं आएंगे, समझा करें, मैं बहुत डरती हूँ।
दो लोग कभी नहीं आएंगे। ओके ठीक हो गया।
ओके आ जाइए यहीं से।
तो आप बताइए,
हाँ, आप कह रहे थे दो लोग कभी भी नहीं आए।
दो लोग तो कभी भी नहीं आएंगे। उसकी वजह यह है कि वो आप भी समझती हैं और पब्लिक भी समझती है कि भाई उसकी वजह यह है कि उन्होंने इतना चोरी का पैसा इकट्ठा किया हुआ है कि जो अब उनको ज़रूरत ही नहीं कुछ करने की ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब उनके बच्चे तो ऑलरेडी कहते हैं पाकिस्तानी नहीं है, वो तो पाकिस्तानी नहीं है।
सही। हाँ,
मैं हैरान होता हूँ एक बात पर, वाह वाह ज़बरदस्त।
पाकिस्तान की शहरियत से ही मुकर गए हैं।
नहीं वो अपने नहीं पाकिस्तान की शहर से नहीं मुकरे, वो अपने बाप की उसकी बल्दियत से मुकरे हैं, इसलिए कि उसका बाप तो पाकिस्तानी है और वो पाकिस्तानी नहीं है। ये क्या मतलब है इसका? मतलब इसको कहाँ लेकर जा रहे हैं वो कि वो अपने बाप को भी मतलब इसका मतलब वो पाकिस्तानी, उनका बाप पाकिस्तानी है, तो वो कैसे हो सकता है?
हाँ, it doesn't make sense.
ये
हाँ, इसकी कोई सेंस बन नहीं रही।
बन नहीं रही।
हाँ सही।
या तो बाप भी कहे मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ, समझ में आता है वो पाकिस्तानी नहीं है, वो पाकिस्तान में पैदा ना हुए हों, समझ में आता पाकिस्तानी नहीं है।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो पाकिस्तानी अगर कल को मैं जाके इंग्लैंड में मतलब वहाँ की नेशनलिटी ले लूँ तो क्या मैं पाकिस्तानी हूँ और मुझे तो प्राउड फ़ख्र है इस बात पे कि मैं जो पाकिस्तानी हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तानी होकर जी कर जीना भी चाहता हूँ पाकिस्तानी और मरना भी चाहता हूँ पाकिस्तानी।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
मुसलमान होने के बाद मेरा सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि मैं पाकिस्तानी होकर जीऊँ और पाकिस्तानी होकर मरूँ।
बिल्कुल जी।
तो ये है कौम। अब ये क्योंकि ये है पैसे के पुजारी, जो आप देखिए इनकी वालदा की डेथ हुई, उनका बेटा लंदन में मौजूद था और वो अपनी माँ के जनाजे में नहीं आया और उनको डब्बे में पैक करके यहाँ भेज दिया।
हम्म। हाँ। हाँ। सही। हाँ।
और उनसे जब किसी ने पूछा कि यार आप, बोला मेरा Business वो अपॉइंटमेंट था इसलिए जो है ना मैं जनाजे में नहीं आ सका।
ओके।
मतलब है उन्होंने अपनी माँ को अपने Business पर तरजीह नहीं दी बल्कि Business को तरजीह दी और अपनी माँ को छोड़ दिया, जाने दिया, जिसने कि उनको दुनिया में जन्म देने का सबब बनी।
सही सही। सही सही। हाँ।
तो जो अपनी माँ को छोड़ सकता है पैसे के लिए, तो पाकिस्तान को छोड़ना तो उनके लिए मामला ही कुछ नहीं है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
तो इसलिए उनसे ये तवक्को रखना या उनके बाद
बिल्कुल जी, अल्लाह करे उनको, उनके लिए हमारे पास दुआएं हैं, हिदायत दे अल्लाह उनको।
आमीन,
शो जो है वो बहुत ही ज़्यादा सख्त किस्म का चल रहा है, हम इसको थोड़ा नॉर्मल करते हैं।
ठीक हो गया।
मुझे ये बताएं, आपकी जो है स्कूलिंग कहाँ से है, कॉलेज कहाँ से पढ़ा आपने?
देखिए जी, पहले मैं स्कूलिंग में बताऊं, मैं शाह मतलब शाह फैसल कॉलोनी एक, वहाँ से मेरा मेरी पैदाइश है वहाँ पे, और वहीं एक आसिफ स्कूल होते थे मतलब वहाँ पे, और उसमें उस उसकी एक ब्रांच में आ, मैंने आ, मतलब इब्तिदाई तालीम हासिल की।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
और उसके बाद फिर वहाँ से मैंने प्राइवेटली जो है ना आ, मतलब यूँ समझ लें कि मैंने अपनी Education, एक्चुअल मेरे वालिद साहब के साथ एक इंसिडेंट हुआ था और मैं बहुत छोटा था और उस वक्त मैं घर में क्योंकि सबसे बड़ा था तो इसलिए जो है ना मैं अपनी तालीम को कंटिन्यू नहीं रख सका ना।
हम्म। अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म।
मैंने प्राइवेटली जो है ना इंटर किया फिर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जी, उसके बाद फिर मैं अपने Business में, मेरा अपना एक Business है मुग़ल ब्रदर्स के नाम से हम काम करते हैं, इंटीरियर का काम करते हैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
ये जो सोफ़ा आप कह रही थी ना कि दब रहा है, तो वो ये मुझे पता है कि क्यों दब रहा है <laughs> तो इसलिए ये हमारा काम है और इससे बस रिलेटेड मामलात हम करते रहते हैं।
हाँ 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 हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। हाँ।
और बचपन हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा।
हम्म।
जब थोड़ा टीन एज बढ़ी तो वालिद साहब के एक्सीडेंट के बाद हालात डिस्टर्ब हुए, मैं बड़ा था, घर की ज़िम्मेदारी थी।
तो फिर आपने जो है घर की जिम्मेदारी उठाई। हाँ।
और मेरे एक्चुअली मेरे वालिद साहब जो है ना सात साल बीमार रहे हैं, वो बेड पर थे सात साल ना, तो उसके बाद फिर वो सात साल हमारे जैसे गुजरे हैं वो हम जानते हैं या हमारा अल्लाह जानता है।
ओके ओके ओके। हाँ। सही। ऑब्वियसली बिल्कुल ऐसे है।
तो हमें तो एक पता है कि गरीब गुर्बत क्या होती है, हम बसों में भी लटक कर गए हैं, हम ट्रेन में भी लटक कर गए हैं, हम अपनी गाड़ियाँ भी इस्तेमाल किए हैं।
बिल्कुल। जब तक जो है इंसान खुद तकलीफ से नहीं गुजरता है उसको अगले की तकलीफ का पता नहीं चलता है।
अगले की तकलीफ़ का एहसास नहीं होता।
इंटर जो है आपने प्राइवेटली किया, फिर उसके बाद जो है आपने अपना Business संभाला। शादी कब की और शादी लव मैरिज हुई या अरेंज मैरिज की?
नहीं, शादी तो मेरी बचपन से हुई भी थी, बचपन से मेरी शादी हो गई थी।
बचपन से?
वो जो यस, तो मेरी शादी तो आ, मेरी पौने अठारह साल एज थी जब मेरी शादी।
Don't tell me, कितनी एज में? अच्छा, हाँ,
उसकी वजह ये थी कि मेरे, मैंने बताया वालिद साहब में मेरे मेरे बीमार थे, तो वो जो है ना उनकी ख्वाहिश ये थी कि मैं अपने बड़े बेटी की जो है ना कम अज़ कम सेहरा देख लूँ, तो ख्वाब होता है ना।
हम्म, ऑब्वियसली वो सेहरा देखूं, वो एक होता है, हर माँ बाप का एक ख्वाब होता है।
तो वो फिर इत्तेफाक की बात ऐसी है कि वो जिनसे मेरी शादी हुई वो हमारे घर में रहती थी, हमारी कज़न थी।
हाँ, अरे
तो हमारे वालिद साहब ने आ, ये प्रपोज़ किया कि भाई मैं मतलब इनसे शादी कर दूँ ना।
हाँ, शादी, हाँ ओके, तो आपने हाँ बोल दिया।
तो इस तरह वो पौने आठ साल की, पौने अठारह साल की उम्र में, मतलब सा सत्रह साल नौ माह मेरी उम्र थी जब मेरी शादी हो गई ना।
ओके ओके, और उनकी क्या एज थी?
उनकी तकरीबन यही हम उम्र ही थे और तीन एज में थे, और वो भी अच्छा, वो है कुछ थोड़ा सा फ़र्क, लेकिन बारह वो बताने वाला नहीं है।
ओके, मतलब टीन एज में थे आप लोग। ओके ओके ओके, तो जिंदगी बहुत अच्छी जा रही है माशाल्लाह से।
ओके, तो हाँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का।
How many kids you have?
आज छः बेटे मेरे, एक बेटी है, और पांच बेटे मेरे शादीशुदा हैं, बेटी शादीशुदा है, एक बेटा जो है ना मेरा वो अभी गैर शादीशुदा है, वो लगा है अपने काम के सिलसिले में कि अपना Business जो है ना वो थोड़ा सा स्टेबल करे, तो जैसी होगा इंशाल्लाह उसकी भी शादी करेंगे।
माशाल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह। हाँ बिल्कुल,
मैंने तो उसको कहा था, मैंने कहा देख लें भाई आप मेरी मे, मेरे बच्चों को देखिए ये लोग जो कहते हैं ना, एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अपनों से बाहर शादी करो,
हम्म, अच्छा,
अपने कबीलों से बाहर शादी करो।
सही
हमारे यहाँ बहुत सारा कॉन्सेप्ट ऐसा है कि शायद वो अपनी बिरादरी में शादी करने को जोर देते हैं, उसी को उसके अलावा कर। मेरा एक बच्चा भी मेरी बिरादरी से शादीशुदा नहीं है, मैंने सब बाहर से शादियाँ की हैं।
नहीं किया आपने। ओके, तो आपकी अब माशाल्लाह अच्छी एक हैप्पीली लाइफ जा रही है माशाल्लाह जी, माशाल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जॉइंट फैमिली है जी, और अभी तक मेरा ख्याल है कि पहले बेटे की शादी को आठ साल से ज़्यादा हो गए, और वो आठ सालों से लेकर अभी तक हम जॉइंट सिस्टम में चल रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, we wish you very all the best for your future. और आने वाले दिनों में अल्लाह करे, आप कह रहे हैं खान साहब आएंगे, 200% जो है आपको यकीन है। मेरे शो का वक्त होना जा रहा है ख़त्म, लेकिन जाने से पहले हमारी यूथ को, यंग जनरेशन को क्या मैसेज देंगे?
देखा जी, यूथ और जनरेशन को तो अब मेरे पास तो मैसेज देने के लिए रहा कुछ नहीं, क्योंकि खान साहब ने जो है यूथ और हमारी कौम को इतने मैसेज दिए हैं कि मेरा ख्याल है कि अब एक एक शख्स ये समझ गया कि सच क्या है, झूठ क्या है।
हम्म
और मैं एक दफ़ा खान साहब के साथ बैठा हुआ था, उनसे पैसों की एक बात हो रही थी, उनके पास पैसे नहीं थे, तो उन्होंने अपनी बुक्स लिखी, तो उसके अलावा वो कमेंट्री करने गए इंडिया।
हम्म
तो उन्होंने उस बात पर आ, मुझे याद है कि ये बात की थी कि अगर एक शख्स ईमानदारी से ज़िंदा रहना चाहता हो तो वो बाइज़्ज़त तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है। इसलिए कि ज़िंदा तो चोर भी रहता है, डकैत भी रहता है और ईमानदार भी रहता है, नमाजी भी रहता है, शराबी भी रहता है। लेकिन इन तमाम लोगों में फ़र्क जो है वो सिर्फ इतना सा है कि एक बाइज़्ज़त मुकाम होता है और एक ज़िल्लत के साथ ज़िंदगी गुजारना होती है। तो खान साहब समेत मेरा यही मैसेज है अपनी नेशनल के, अपने कौम के लिए, अपने यूथ के लिए कि एक तो खान साहब को फॉलो करें। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अपनी यूथ को कहूँगा कि खान साहब को फॉलो करें, इसलिए कि उससे बड़ा आ, आ, हमारे पास सिंबल कोई नहीं है। और बाकी तो ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह कौम कर ही रही है, लेकिन मज़ीद इसमें शिद्दत लेकर आएँ ताकि अब खान साहब उस स्टेज पर हैं कि अब वो बार बार कौम से ख़िताब हो सकता ना कर सकें। लेकिन अब क्योंकि आपको पता लग गया कि सच और झूठ क्या है, तो आप अपने तौर पर बग़ैर किसी कहे हुए अपने तौर पर अपना काम शुरू करें और पाकिस्तान और पाकिस्तान की कौम के लिए एक बेहतरीन मुस्तकबिल की तरफ लेकर जाएँ। बहुत शुक्रिया।
Thank you so much sir, so nice of you. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। और व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले शो में एक नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।